आज हम बनाने वाले हैं pbm मतलब बटर पनीर मसाला की रेसिपी। ना आपको रेस्टोरेंट जाना है, ना आपको ढाबा जाना है और टेस्ट में कॉम्प्रोमाइज़ बिल्कुल भी नहीं करना है। ग्रेवी से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारी जो रेसिपी है वो कितनी ज़्यादा डिलीशियस बनी है। paneer बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, ना हमको यहाँ पे paneer को फ्राई करना है, ना हमें टोमेटो को बॉईल करना है। इतनी simple recipe आपको कोई भी यूट्यूब चैनल पे नहीं मिलेंगी, तो वीडियो को एंड तक के ज़रूर देखिए। तो अब हम ले लेंगे यहाँ पे एक बाउल, इसमें हम डालेंगे चार कैश्यू नट्स डालेंगे और चार मैंने यहाँ पे आलमंड डाला है। ये दोनों चीज़ बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इसको बिल्कुल स्किप कर सकते हैं। और साथ में अब हम यहाँ पे डालेंगे पीनट्स, that means फली के दाने, कोकोनट हम यहाँ पे डाल लेंगे। साथ में हम यहाँ पे डालेंगे एक बे लीव्स, दालचीनी लिया है मैंने यहाँ पे। इसी के साथ हम यहाँ ले लेंगे तरबूज के दाने, वाटरमेलन सीड्स जिसे हम कहते हैं। साथ में हम यहाँ डालेंगे दो कार्डेमॉम, दो क्लोव्स मैंने यहाँ पे डाला है। Then हम यहाँ डालेंगे तीन, पाँच से छः ब्लैक पेपर। क्वांटिटी आप इतनी ही लीजिएगा। कारवे सीड एंड क्यूमिन सीड मैंने हाफ हाफ करके, हाफ हाफ टी स्पून करके मैंने यहाँ पे डाला है। अब एक मिक्सर के पॉट में एक हमने बड़े साइज़ की अनियन को रफली चॉप कर लिया है, वो हम इसमें डाल लेंगे। रेड टोमेटो आपको यहाँ पे लेना है, कलर जो है ना रेड रेड रहना चाहिए हमारे टमाटर का, तो आप इस बात का ज़रूर ध्यान रखें, because हम कोई भी फूड कलर भी इस रेसिपी में यूज़ नहीं करने वाले हैं। ग्रीन चिली आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे ऐड करें। यहाँ पे मेरे पास जिंजर गार्लिक पेस्ट था, तो इस स्पून से मैंने सिर्फ टू स्पून ही डाला है, तो आप क्वांटिटी देख सकते हैं, इतनी ही डालें। साथ में हमने फ्रेशली चॉप करा हुआ कोरिएंडर डाला है एंड जो हमने ग्रेवी, जो अभी हमने मसाले रेडी किए थे ना, तो वो भी हम इसमें डाल के साथ में ही ग्राइंड कर लेंगे। तो ग्रेवी हमारी रेडी हो चुकी है। अब आ जाती है हमारी बारी paneer की। तो यहाँ पे 200 ग्राम paneer मैंने यहाँ पे लिया है। आपको अगर फ्रेश paneer मिलता है तो आप वो भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे पैकेट वाला यूज़ किया है because यहाँ पे हमारे पास फ्रेश paneer नहीं मिलता है। तो यस, हमें इसको फ्राई नहीं करना है, इसको लेना है हमें एक कप गर्म पानी और इसमें हमें डालना है थोड़ी सी टर्मरिक। जो मिल्की फ्लेवर होता है ना paneer का, एक थोड़ा मिल्की सा फ्लेवर आता है जब हम उसको ऐसे ही डाल देते हैं तो, तो आपको उसको फ्राई ना करते हुए इस तरह गर्म पानी में सोक करने के लिए रख देंगे। एंड जब हम फ्राई करते हैं ना paneer को, तो वो थोड़े से चीवी टेक्सचर में चले जाते हैं। तो आपको इस तरह से अगर आप एक बार गर्म पानी में हल्दी डाल के जो है ना इसको सोक करेंगे ना, तो इसका मिल्की फ्लेवर भी चला जाएगा एंड paneer की सॉफ्टनेस भी मेंटेन होंगी। अब ले लेंगे हम यहाँ पे एक कढ़ाई, इसमें डाल देंगे टू टेबल स्पून ऑयल। इतना ही ऑयल मैंने यहाँ पे डाला है। जो ग्रेवी हमने रेडी किया था उसको अब हमको मीडियम फ्लेम के ऊपर में 10 से 15 मिनट तक के इस तरह से कुक करना है। कंटिन्यू चलाते रहिएगा, धीरे धीरे जो हमारी ग्रेवी है इसका कलर चेंज होने लगता है।
तो अब हमारी ग्रेवी को पाँच से सात मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे सॉल्ट अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। टर्मरिक डाल देंगे हम यहाँ पे। रेड कश्मीरी लाल मिर्च डाला है मैंने, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। मैंने बोला है कि आपको फूड कलर नहीं डालना है because it's very harmful for our health, तो आप वो ना डालते हुए यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च डालें। साथ में मैंने यहाँ पे ज़ीरे का पाउडर और कोरिएंडर पाउडर डाला है। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके हमें ग्रेवी को तब तक भूनना है जब तक कि ग्रेवी अपना पूरा ऑयल ना छोड़ दे। तो ग्रेवी ने अब पूरा अपना अच्छी तरीके से ऑयल छोड़ दिया है। गैस की फ्लेम आपको यहाँ पे मीडियम ही रखना है। और अब हमारी ग्रेवी जो है वो परफेक्टली रेडी हो गई है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हमारे paneer के क्यूब्स। साथ में हम यहाँ डालेंगे टोमेटो केचप। यहाँ पे आप टू टीस्पून जो है ना टोमेटो सॉस, यहाँ पे टोमेटो केचप डालिएगा। One to two spoon butter आप डालिएगा। अगर आपके पास बटर नहीं है तो आप यहाँ पे घी भी डाल सकते हैं। फाइनली चॉप करा हुआ कोरिएंडर आप यहाँ पे ज़रूर डालें। अगर आपको ग्रेवी बहुत ज़्यादा ठीक लग रही है तो आप यहाँ पे एक कप पानी डाल सकते हैं। मीडियम फ्लेम के ऊपर में ग्रेवी को आपको कुक करना है बिल्कुल लाइट हैंड के साथ में, because paneer बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है तो आप बहुत ज़्यादा जल्दी जल्दी करके आप अपने स्पून को ना चलाएं। और आपको ग्रेवी का टेक्सचर समझ में आ रहा है कि paneer कितना ज़्यादा टेस्टी लग रहा है। मीन्स नंबर ऑफ़ टाइम्स हम यही सोचते कि कैसे बनेगी, कितने ज़्यादा टाइम लगेगा। तो आप देख सकते हैं एक ही पॉट में बनकर ये रेडी हो गया है। बिल्कुल पंद्रह से बीस मिनट हमको लगा है। तो अब हम इसको करेंगे सर्व। आप इसको एंजॉय कर सकते हैं नान, चपाती, पूरी के साथ में। चपाती के साथ तो ये इतना ज़्यादा डिलीशियस नहीं लगता है, तो आप इसको कभी भी नान के साथ में खाएं। मैंने यहाँ पे गार्निश करने के लिए थोड़ा सा paneer रख दिया था। आप चाहे तो यहाँ पे फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हैं। ध्यान से देखिए, मैंने इस रेसिपी में फ्रेश क्रीम भी नहीं डाला है, फिर भी हमारी ग्रेवी के टेस्ट में बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ हमने नहीं किया है। और आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है। सो I hope so आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होंगी। अच्छी लगी हो तो do like share and subscribe. मिलते हैं बहुत जल्द एक न्यू रेसिपी के साथ में। तब तक के आप इसी चैनल को, इस रेसिपी को एंजॉय करो और मुझे कमेंट में आकर ज़रूर बताओ कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तब तक कि आप इस रेसिपी को एंजॉय करिए।